E-Education में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Excel में फ़ाइल कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि Excel वर्कशीट में हम कैसे प्रिंट निकाल सकते हैं। Excel में सबसे बड़ी समस्या आती है प्रिंट निकालने की। जैसे आपने वर्ड में देखा होगा कि वर्ड में अलग-अलग पेज होते हैं, लेकिन Excel में क्या होता है कि आप देख रहे हैं कि इसमें कहीं पे भी अंत नहीं दिख रहा हमें पेज का, और ना हमारे को इसका विड्थ का पता चल रहा है और ना ही आप इसका नीचे जो लैंडस्केप है उसका पता चल पा रहा है। तो इसमें जो हम प्रिंट निकालेंगे उसको आज हम यहाँ पे सीखेंगे कि हम उसको किस प्रकार से प्रिंट निकाल सकते हैं। तो आपने देखा कि ऊपर ये कॉलम्स हैं और ये हमारी रो है और ये फाइल काफ़ी लंबी है, काफ़ी बड़ी फाइल है। तो इसका कैसे प्रिंट निकलेगा, तो यहाँ पर हम इसको ध्यान से देखेंगे। आप देखते हैं इसको हम यहाँ पे जूम करके देखते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये लाइन दिखाई दे रही है। तो ये लाइन आपका प्रिंट एरिया बता रहा है कि ये एक पेज है, इसका दूसरा हिस्सा दूसरे पेज में आ रहा है। ऐसे हम नीचे आके हम इसको देखते हैं और तो इसको हम यहाँ से नीचे आके देखेंगे तो इस, इस पेज का एंड यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जिसको मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एक लाइन यहाँ पे दिख रही है। तो एक पेज ये है और एक पेज ये हो गया, एक पेज इधर हो गया। तो ये दो तीन पेज इसमें दिखा रहा है। जो हमें जब हम इसका प्रिंट निकालेंगे तो हमारे लिए समस्या आएगी कि हम इसको प्रिंट कैसे लें। तो ये था इसका एरिया, ये आप देख रहे हैं लाइन, ये लाइन से बाहर चले गया इतना हिस्सा। अब हम इसको प्रिंट में जाके देखते हैं कि किस प्रकार ये दिखाई देगा। प्रिंट प्रीव्यू में हम जैसे जाके क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये इसमें आधा प्रिंट आ रहा है, आधा हिस्सा इसका प्रिंट नहीं आ रहा। और प्रिंट एक से चार पेज दिखा रहा है। दूसरे पेज में आप देखिए तो ये फाइल का नीचे वाला हिस्सा आ रहा है और उसके बाद आगे में देखेंगे तो इसका कुछ हिस्सा इधर आ रहा है और एक हिस्से में ये आ रहा है। तो आपने देखा कि ये फाइल चार पेजों में प्रिंट होगी और वो भी सही ढंग से प्रिंट नहीं होगी। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हम सबसे पहले बहुत सारी इसमें कमांड है कि जब आपने यहाँ पे देखा है कि ये पेज से बाहर जा रहा है तो आप इसको मार्जिन को यहाँ से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी बहुत सारे हमारे फील्ड होती है तो हम मार्जिन कम नहीं कर सकते। तो उसके लिए हम यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास जो पेज लेआउट है ये मार्जिन है। तो मार्जिन इसमें वाइड है, आप इसको नैरो भी कर सकते हैं। नैरो करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारी ये जो लाइन है, जो पेज मार्जिन था वो अब इधर खिसक गया है।
इसका मतलब है कि अब ये पूरा का पूरा टेबल हमारा प्रिंट हो जाएगा एक पेज में, इस वाले में दूसरे पेज में नहीं जाएगा। ऐसे हम नीचे देख लेते हैं, नीचे अभी हमें आवश्यकता, नीचे हमारा एक और आएगा। तो अब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू करके देख लेते हैं कि हमने जब नैरो लिया मार्जिन तो क्या हुआ उससे। तो प्रिंट में जाके हम देखेंगे तो आप देखेंगे कि अब केवल दो पेज प्रिंट होंगे, एक पूरा आ गया या हिंदी तक पूरा डेटा आ गया हमारे पास। मार्जिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी दिखा रहा है, यहाँ पे कम स्पेस आ रहा है, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा आ रहा है। उसके बाद दूसरा इसके नीचे का प्रिंट आ रहा है, बल्कि किनारे का प्रिंट हट गया है, तो इससे हमारा मार्जिन सेट हो गया है। आप यहाँ से यह एक और आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे जाके कस्टम मार्जिन बोलते हैं इसको, इसको आप अपने अनुसार भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसको आप थोड़ा इधर को बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे कि टेबल आपका एकदम बीचों बीच पेज में आ जाएगा। इस मार्जिन को हम यहाँ पे करेंगे तो अब ये एकदम बीचों बीच प्रिंट होगा। ये ऊपर, ये ऊपर का मार्जिन है, ये बॉटम का मार्जिन है, ये लेफ्ट का मार्जिन है, ये राइट का मार्जिन, ये सारे मार्जिन यहाँ से भी हम अपने अनुसार फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, पेज को आकर्षक प्रिंट यहाँ से हम उसको निकाल सकते हैं। उसके बाद आपने देखा कि अब ये पूरा का पूरा एक पेज, दो पेज के अंदर आ गया। हम इसको जूम इन करके देखते हैं तो आप देखेंगे कि Excel में जो पेज, वर्ड में जो पेज हमें क्लियर दिखाई देते हैं, Excel में ऐसा नहीं दिखाई देता। लेकिन Excel में आप देख रहे हैं कि ये जो लाइंस दिख रही हैं, हल्की हल्की लाइंस, ये पेजेस हैं। तो एक पेज, दो पेज, तीन पेज, ये इस तरह प्रिंट करता है, वन टू थ्री, फिर फोर फाइव सिक्स, इस तरह प्रिंट करता है। तो इसमें बहुत सारे अनंत पेज बन जाते हैं। तो उसको जानना बहुत ज़रूरी है कि हम इसको किस तरह चेक करें, कहाँ पे पेज ब्रेक आ रहा है, कौन सा हमारा टेबल है जो बाहर निकल जा रहा है, उसको हम कैसे अंदर ला सकते हैं पेज के, ये सब सीखना बहुत ज़रूरी है। तो ये मैंने मार्जिन बताया आपको, तो ये मार्जिन है, ये नॉर्मल मार्जिन है, वाइड मार्जिन है, नैरो मार्जिन है और एक कस्टम मार्जिन है जो मैंने आपको दिखाया था। यहाँ पे जाके भी आप सेट कर सकते हैं पेज को। ये देखो पेज आ रहा है, आपको पोर्ट्रेट में प्रिंट करना है या लैंडस्केप में। अगर आपके पास कॉलम ज़्यादा हैं तो आप उसको लैंडस्केप में प्रिंट करेंगे, और अगर आपके पास पोर्ट्रेट में नीचे को डाटा ज़्यादा है तो आप पोर्ट्रेट में प्रिंट करेंगे। इसके बाद ये मार्जिन है, टॉप मार्जिन ये अपने आप लेगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव और हेडर लेगा पॉइंट थ्री। लेफ्ट और राइट मार्जिन इसमें दिया हुआ और बॉटम भी दिया। इसको आप कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। जैसे आप इसको कम करेंगे तो पेज ऊपर को खिसकेगा और मार्जिन कम हो जाएगा। तो इतना हमें रखना ही चाहिए डिफ़ॉल्ट, क्योंकि अगर हम मार्जिन कम करेंगे तो प्रिंट काफ़ी ऊपर तक आ जाता है। इसके बाद हेडर फुटर है, जहाँ पे अगर आप चाहते हैं हर पेज में कोई इंफॉर्मेशन लिखनी हो तो उसका हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। शीट भी हम यहाँ पे अपने अनुसार ले सकते हैं कि आपको किस प्रकार की शीट चाहिए, उसमें भी हम इसमें प्रिंट कर सकते हैं। तो मेन चीज़ हमारा पेज, और एक और इसमें कमांड है सबसे अच्छी फिट टू वाइड। इसको मैं आपको करके दिखाता हूँ कि कैसे होगा। जैसे हमारा कोई ये मैंने मार्जिन लिया था, अब इसको मैं दिखाता हूँ आपको कैसे होगा ये।
जैसे हमने पहले हमने इसको करा था तो हमारा टेबल है, अगर मैं इसको टेबल को यहाँ पे थोड़ा विड्थ बढ़ा देता हूँ तो ये बाहर आ जाएगा। आप देखेंगे प्रिंट एरिया से हमारा टेबल बाहर आ गया। अब ये इस लाइन से बाहर आ चुका है। तो अब आप चाहते हो कि मैं ऐसा प्रिंट दूं कि ये अपने आप ही एडजस्ट हो जाए, तो इसके लिए वही कमांड है जो मैंने आपको अभी बताया कि इसमें मार्जिन में जाके हम कस्टम मार्जिन ले लेंगे और यहाँ पर हम पेज में जाके फिट, यहाँ पे हंड्रेड है, ये फिट वन करेंगे और ओके कर देंगे। जब ओके आप करेंगे तो आप इसके बाद प्रिंट प्रीव्यू में जाके देखें, यहीं पे, यहाँ पे कस्टम मार्जिन में जाके यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में जाएंगे हम, तो आप देखेंगे कि ये हमारा जो पेज था ये ऑटोमेटिक ही पूरा का पूरा एक पेज में आ गया है। जो हमारे दो पेज थे और जो हमारा साइड में निकल रहा था, आप देखो यहाँ पे एक पेज में ऑटोमेटिक ये पूरा हमारा डेटा आ गया। लेकिन ये थोड़ा कंप्रेस मोड में आएगा, लेकिन ये बहुत अच्छी कमांड है। जैसे दो पेज या तीन पेज में कोई डेटा आ रहा है तो उसको एक पेज में भी ये ला सकता है, चार पांच पेज का भी ला सकता है, लेकिन वो फॉन्ट बहुत ज़्यादा छोटे हो जाएंगे, थोड़ा हमें उसमें दिक्कत आ सकती है। तो ये वाला कमांड था, इसमें 83% हो गया। अब हम इसको यहाँ से फिट हटा लेते हैं और इसको फिर वापस 100 कर लेते हैं जैसे हमने किया था अभी, तो ये फिर चेंज हो जाएगा। फिर ये दो पेजों में डेटा आएगा जैसे मैंने बताया था। इसके बाद इसमें और भी कमांड्स हैं। यहाँ पर साइज जो हम उसका लेते हैं पेपर का साइज, ये डिफ़ॉल्ट है, अधिकतर हम ए फोर साइज़ लेते हैं पेज का, और ए थ्री साइज़ भी हम लेते हैं। मार्केट में ए थ्री ए फाइव अवेलेबल होता है, बाकी और साइज़ बहुत कम मार्केट में दिखाई देते हैं। ये यहाँ पे देखो लेटर भी है, लीगल साइज़ भी है जो इंडिया में अवेलेबल होता है। इसके बाद प्रिंटिंग एरिया सबसे इंपॉर्टेंट सेट प्रिंटिंग एरिया, और इसके बाद बैकग्राउंड, अगर हमें कहीं बैकग्राउंड देना हो इसके पीछे तो हम वो भी लगा सकते हैं। प्रिंट टाइटल और विड्थ और हेड हाइट भी हम यहाँ से इसमें कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम इसमें आ, किस प्रकार का प्रिंट निकाल निकाला जा सकता है उसको हम यहाँ पे अब देखते हैं कि प्रिंट कैसे निकलेगा। तो जैसे फाइल है, फाइल में हम ऑप्शन में यहाँ पे प्रिंट कमांड आ रही है, जैसे हम प्रिंट को क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारा ये मार्जिन से कट रही है फाइल जो मैंने आपको बताया था। अब हम इसको दोबारा सही करेंगे कि हमें कितना एरिया में प्रिंट निकालना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारा जो प्रिंटर है एल थ्री वन फाइव ज़ीरो ले रखा है, आप कई भी प्रिंटर को इसमें जोड़ सकते हैं जो आपके घर में हो, यूज़ हो रहा हो, उसको आप यहाँ पे ओके कर सकते हैं। उसके बाद प्रिंटिंग जो शीट है, अब इसमें यहाँ पे पेज दिखा रहा है एक से चार। अगर आप वन प्रिंट वन करेंगे तो प्रिंट वन टू वन करेंगे तो ये एक ही पेज प्रिंट करेगा, ये एक ही पेज प्रिंट करेगा ये वाला, और पेज प्रिंट नहीं करेगा। इसके बाद इसमें अगर हमें प्रिंट सेलेक्टेड एरिया चाहिए तो वही प्रिंट इसमें निकलेगा। जैसे मैं आपको बता दूं कि हमें केवल एक से लेके पांच बच्चों का प्रिंट चाहिए, इतना, सिर्फ तीन सब्जेक्ट के मार्क्स चाहिए इतना, तो हमें इतने का प्रिंट निकालना है। तो इसके लिए हम यहाँ जाएंगे फाइल, फिर प्रिंट में जाएंगे और प्रिंट में जाने के बाद आप इस कमांड को लेंगे प्रिंट सिलेक्शन। तो आप देखेंगे कि जो हमने सेलेक्ट किया था उतने का ही प्रिंट निकलेगा, बाकी फालतू चीज़ का प्रिंट नहीं निकलेगा। तो ये बहुत अच्छी कमांड है कि जिससे आप सेलेक्ट कर सकते हो। और प्रिंट इंटायर वर्कबुक, अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी, चाहे उसमें सौ पन्ने हो या पाँच सौ पन्ने हो, वो सारी की सारी बुक प्रिंट हो जाएगी। और प्रिंट एक्टिव शीट, इसमें वही प्रिंट होगा जो इस समय एक्टिव होगी, जो आपके फ्रंट में दिखाई दे रही होगी, केवल वही शीट इसमें प्रिंटेड होगी। बाकी जो जो आप सेटिंग करेंगे वो यहाँ पे आएगा। यहाँ से भी पेज सेटअप पे जा सकते हैं हम, यहाँ पे भी पेज सेटअप दिया हुआ है और यहाँ पे मार्जिन, हेडर, शीट सब कुछ कमांड यहाँ पर दे रखी है। तो आज आपने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम Excel में प्रिंट निकाल सकते हैं बहुत आसानी से। बस थोड़ा सा हमें इसे समझने की आवश्यकता है कि कहाँ पर हमारा जो मार्जिन है वो प्रिंट से बाहर ना जाए, कैसे हम उसको चेक करें कि वो प्रिंट के अंदर आ जाए, मार्जिन कैसे सेट करना है, ये सारा हमने इस वीडियो में आज आपको सिखाया है। क्योंकि Excel में प्रिंट निकालना ही सबसे कठिन कार्य है, क्योंकि इसमें कहीं पे भी कोई चीज़ डिफाइन नहीं होती है। तो आज के लिए बच्चों आप लोगों ने इसमें बहुत कुछ सीखा। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।